महराश्ट्री राज्य सर्राफा स्वर्ण कार्फेडरेशन नायगाउं इस्टेशन पर यात्रियों के लिए लगवाया सीतल जल कूलर मुंबई के भायंदल से लेकर विरार तक फैली स्वर्ण वैपारियों की प्रतिष्ठित संस्ता महराश्ट्र राज्य सर्राफा स्वर्ण कार्फेडरेशन ने नायगाउं रेलवे स्टेशन पर यात्रियों को सुविदा हो एवं रेलवे स्टाफ को गर्मी में ठंडा पानी म मुहया हो इसलिए एक वाटर कूलर लगवाया आपको बता दे कि MRSSF ने इससे पहले भी बोरीवली से विरार के बीच कुछ रेलवे स्टेशन पर वाटर कूलर लगवाये जिनसे आज कई लोग पानी पीकर अपनी प्यास बुझा रहे हैं पेस है नायगाउं की या खास रि बहुत जरूरी रहता है और प्योर पानी भी आपको चाहिए ताके बीमारी नाम मेले और यह बहुत जरूरी रहता और यह सरापासोचन नायगाउं में साकै नगर है वहां भी कैमेरे लगाए तो कैमेरे से चुरी वगरा इंवेस्टिकेशन करने लिए बहुत आच्छा हु कि दस दिन हो गया था मशिन लगे थी तो आज ऐसे कल मुझे रिप्लाइ मिला कि मशिन आप चालो कर सकते हैं वैसे मैंने DRM साब से बात की और जल्दी से जल्दी मोरत के लिए बोल दिया और रहने बोले कल सुबह बेज देंगे मैं नहीं भी आउंगा तो DRM साइब उसके लिए सब को धने बाद हमारी जो इच्छा थी लास तक भी कि मिरारोट तो विरार तो हमारा फिलाल स्टार्ट है अगर इच्छा रही और लोगों के वैपारियों में जाग रुकता रही तो हम मिरारोट से अंदेरी तक भी लगाएंगे वो भी हमारी भावना है तो हम बावना है कि महने अमने पहले मिरारोट से विज्छा तक लगा रहे उसके बाद मिराalon से अंदेरी तक भी लगाएंगे ते अरे इसके साथ में आने वाले लोग मेरारोट से सेवक जी और गुफता जी और अमारे दोनों स्टेशन मास्टर जी और जो भी आने वाले को मेरे तरफ से अभी दंदन और कोई भी काम जिन्हों ने ये काम चार्जन ने मिलके बरजी ने बावे सोलंकी और रतन जी और इन्हों ने तीनों मिलकर काम पूरा किया इसके लिए क्योंकि आखिर पैसे बिना कुछ होने वाला नहीं था तो इनकी स्पॉंसर के हिसाब से आज औरो लग गया और यह औरो कम से कम एक गंटे में 40-45 लिटर पानी देगा और फुल दिन फुल डे में कम से कम 700-800 लिटर पानी पब्लिक को और आज है अमारे सफना फूरा हो गया इसके साथ हमारे से से जिंदाबाद हमारे से से अब्सक्राइब और अबी वसई में भी होने वाला फिर नाला सुपरा फिर वीरार और हमारे सब बवर जी मेता साब और रेलवे के साब सभी अपने नगर सेवक आसिस भाई सभी आए और अपने जुलेस वाले सब एमरेस वाले और अपने सभी जुलेस वाले और सभी व्याफरी आये उनका धन्यवाद आबर